बता दे कि करनाटका में किसान ने अपने दोस्तों के साथ महंदरा सौरों में एक SUV खरीदने गए थे और जब गाड़ी के रेट को लेकर सेल्समें से पूश्टाच की तो सेल्समें ने उनका कपड़ा देखकर उनका मजाक उड़ाया और उसने ये तक कह दिया कि उसकी जेव में 10 लाक तो छोड़ो 10 रुपिय भी नहीं होंगे या सुनकर किसान 30 मिनट के अंदर 10 लाक रुपिय कैस ले आता है और कहता है कि मुझे आज इस कारी की डिलेवरी चाहिए तभी सेल्समेन की टीम कहती है डिलेवरी के लिए कम से कम 2-3 दिन का बक्त चाहिए तभी किसान गुस्ता में आकर पुलीस को बुला लेता है और अंत में सेल्समेन किसान से माफी मांगता है दूसरी खबर पे चलते हैं अमेरिका में बढ़ती मागाई के सवाल पर राष्टपती जो बाइडन इतने नराज हो गए कि उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस में सवाल पूछने वाले पत्रकार को गाली दे दी बाइडन का यह वीडियो सोसल मीडिया पे बाइरल हो रहा है दरसल फॉक्स नीज के रिपोर्टर पीटर डूसी ने बाइडन से पूछा कि देश में लगतार बढ़ रही महगाई से मीड टेर्म इलेक्शन में आपकी पार्टी का कितना नुकसान होगा इस पर जो बाइडन ने जवाब दिया कि इससे नुकसान नहीं फाइदा होगा और इसके बाद पत्रकार को गाली दिया